ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन परब मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य की श्रृंखला में हमने संपूर्ण स्वास्थ्य और शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में देखा। आज हम चर्चा करने वाले हैं मानसिक स्वास्थ्य के बारे में। मानसिक स्वास्थ्य इस समय बहुत इम्पोर्टेंट बनते जा रहा है, क्योंकि हमारे पास ज़्यादातर केसेस जो आते हैं वो मानसिक अस्वास्थ्य के आते हैं, जिसमें चिंता की बीमारी, उदासी की बीमारी और अलग-अलग मानसिक बीमारी आती है और इसका कल्मिनेशन माना इसका अंत, दुखद अंत आत्महत्या तक जा सकता है। इसलिए मानसिक स्वास्थ्य को जानना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारा मन स्वस्थ है तो उसका असर हमारे शरीर के ऊपर भी आता है और हमारे संबंधों के ऊपर भी आता है। मन का काम है विचार करना। अभी इस समय हम जो देख रहे हैं कि ज़्यादातर लोगों के अंदर या तो व्यर्थ या निगे-, निगेटिव नकारात्मक विचार आते हैं और विचारों की संख्या भी बढ़ते जा रही है। हम सबके जीवन में जो भी परिस्थिति आती है वो परिस्थिति को आप किस तरह से हैंडल करते हैं, उसका सामना कैसे करते हैं, अंग्रेजी का शब्द है coping up with the daily challenges, वो डिसाइड करता है कि आपका मानसिक स्वास्थ्य कैसा है। मानसिक स्वास्थ्य के साथ और एक शब्द जुड़ा हुआ है, वो है भावनिक स्वास्थ्य। तो कुछ लोग मानसिक स्वास्थ्य और भावनिक स्वास्थ्य को अलग-अलग करते हैं, हालांकि ये दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। मानसिक स्वास्थ्य अगर अच्छा है तो आप भावनाओं को भी अच्छी तरह से नियंत्रण में रख सकते हैं। मानसिक स्वास्थ्य अगर अच्छा नहीं है तो भावनाओं के ऊपर का नियंत्रण चला जाता है। व्यक्ति या तो उदास होता है या गुस्सा बहुत करता है या बाकी के जो इमोशंस है, भावनाएं हैं, उसके ऊपर उसका नियंत्रण चला जाता है। मानसिक स्वास्थ्य में तीन बातें इम्पॉर्टेंट है कि एक, आपके जीन्स, माना माता-पिता से आपको जीन्स आए हुए रहते हैं। दूसरा, आपका पर्यावरण, आपके चारों तरफ पर्यावरण कैसा है। और तीसरा, आप जिस क्षेत्र में हैं उसके अपने चैलेंजेस होते हैं। ये तीनों का असर मानसिक स्वास्थ्य के ऊपर आता है। अगर आपका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा है तो जीवन की किसी भी परिस्थिति को आप अच्छी तरह से हैंडल कर सकते हैं। दो साइकोलॉजिस्ट ने एक बहुत अच्छा सर्वे किया कि कौन से लोगों को बीमारी आती है, तो उन्होंने जीवन की अलग-अलग परिस्थितियां निकाली।
और उसमें उन्होंने देखा कि सबसे ज़्यादा तनाव मृत्यु के बाद आता है, नज़दीक के व्यक्ति का मृत्यु या प्रमोशन होता है या शादी को भी तनाव में रखा गया या ट्रांसफ़र होते हैं या जेल में जाना, इन सब सिचुएशन में उन्होंने मार्क्स दिए। और ये जो होम्स राहे स्केल है ये काफ़ी प्रचलित हुआ और उन्होंने कहा कि जिसका स्कोर पूरा 300 के ऊपर है वो लोग बीमार पड़ते हैं, 150 से 300 वालों को मॉडरेट रिस्क होता है, माना मध्यम रिस्क होता है बीमार होने का, 150 के नीचे कम। लेकिन इसमें उन्होंने एक बहुत अच्छी बात देखी कि ऐसे कई लोग थे जिनका स्कोर मानसिक तनाव का 300 के ऊपर था, लेकिन वो बीमार नहीं हुए थे और इसका एक ही कारण था कि वो अपने तनाव को अच्छी तरह से मैनेज कर सकते थे। तो भले हमारे जीवन में तनाव लाने वाली परिस्थिति आए, लेकिन अगर हम वो कला सीख ले कि अपने मन को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं, तो इन विपरीत परिस्थितियों में भी हम स्थिरता को बनाए रख सकते हैं। हालांकि इस समय हम चिंता और उदासी की बीमारियों को ज़्यादा देख रहे हैं, इनको हम अपने से बहुत दूर रख सकते हैं। अगर कुछ बेसिक डिसिप्लिन, अनुशासित जीवन हम जीते हैं, नंबर वन अपनी भावनाओं को व्यक्त करना सीखे, दूसरों के साथ रिश्ते हमारे अच्छे होने चाहिए, हर एक के अंदर विशेषता देखे, और रोज़ अगर आप एक्सरसाइज करते हैं और जर्नलिंग कहते हैं हम, माना रात को सोने से पहले आप अपने विचारों को किताबों में लिखेंगे, और अगर आप मेडिटेशन करते हैं नियमित रूप से, तो आप अपने मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रख सकते हैं। मानसिक बीमारी किसी को भी हो सकती है, आप पढ़े लिखे अनपढ़ हो, इवन डॉक्टर्स को भी मानसिक बीमारी हो सकती है, इसलिए चिंता नहीं कीजिए। अगर आपका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो आप एक प्रोफेशनल जो काउंसलर है या थेरेपिस्ट है उनसे ज़रूर मिलिए। आजकल बहुत अच्छी दवाई और थेरेपीज अवेलेबल है। तो अपने मानसिक स्वास्थ्य को अगर आप अच्छा रखेंगे तो आप जीवन का आनंद ले सकते हैं और आपके बाकी के स्वास्थ्य भी अच्छे रहेंगे। अच्छा, ओम शांति।